2014 के बाद से भारत दे प्रो एक्टिव एप्रोच अपनाई हैं इसका नतीज़े ये हुआ है कि 21 सदी का ये तीसरा दसक रोजगार और स्वरोजगार के वो अवसर पैदा कर रहा है जिनकी पहले कलपना भी नहीं की जा सकती थी आज युगाओं के सामने कई ऐसे सेक्टर्स खुल गए हैं जो दस साल पहले उपलब्द तक नहीं थे हमारे सामने स्टार्ट अप्स का उदारण है स्टार्ट अप्स को लेकर आज भारत के युगाओं में जवर्जस्त उत्सा है एक रिपोर्ट के मुताबेक स्टार्ट अप्स ने चालिस लाग से जादा डायरेक्ट और इंडायरेक्ट जॉब्स तयार की हैं इसी तरह ड्रोन इंड़स्ट्री है आज एगरिज कल्चर हो या डिफेंस सेक्टर इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े सर्वे हो या फिर स्वामित्व योजना ड्रोन की मांग लगातार बढ़ती जा रही है इसलिए बहुत सारे युवा ड्रोन मैनुफेक्टरिंग ड्रोन फ्लाइंग से जुड़ रहे हैं आपने ये भी देखा है कि बीते आठ नव वर्षों में कैसे देश के स्पॉर्ट सेक्टर का काया कल्प हो गया है आज देश भर में नए स्टेडियम तयार हो रहे हैं नई एकेडेमी तयार हो रही हैं इन में कोच, टेक्नीशन, सपोर्ड स्टाप की जरुवत पड़ रही हैं देश में स्पोर्ट का बजेट दो गुना होने से भी युवाओं के लिए नए मोके बन रहे हैं